नमस्कार, Rajya Sabha TV में आपका स्वागत है। आपके साथ मैं हूँ अंकिता। सबसे पहले एक नजर डालेंगे इस वक्त की सुर्खियों पर। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कोरोना वायरस की चुनौती से निपटने के लिए दक्षिण एशियाई देशों से एकजुट होने का किया आह्वान। कहा, वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए तालमेल बढ़ा सकते हैं सार्क देशों के नेता। श्रीलंका, नेपाल, भूटान और मालद्वीप ने प्रधानमंत्री मोदी की पहल का किया स्वागत, भारत के नेतृत्व को सराहा। भारत में कोरोना वायरस के अब तक इक्यासी मामले, एहतियातन कई राज्यों ने स्कूल कॉलेज किए बंद। इटली में फंसे भारतीयों को स्वदेश लाने के लिए कल रवाना होगा एयर इंडिया का विमान। सरकार की नागरिकों को गैर जरूरी यात्राओं से बचने की दी सलाह। यस बैंक को लेकर केंद्रीय मंत्रिमंडल का बड़ा फैसला, बैंक के पुनर्गठन से जुड़े प्रस्ताव को दी मंजूरी। एसबीआई की होगी उनचास फीसदी की हिस्सेदारी, केंद्रीय कर्मचारियों का चार फीसदी महँगाई भत्ता बढ़ा। एक करोड़ से ज्यादा कर्मचारियों और पेंशन भोगियों को मिलेगा फायदा। छोटे कर विवादों के निपटारे से जुड़े प्रत्यक्ष कर विवाद से विश्वास विधेयक पर संसद की मुहर। लोकसभा के बाद राज्यसभा में भी ध्वनि मत से पारित हुआ बिल। 31 मार्च 2020 तक बकाया कर जमा करने वालों को ब्याज और जुर्माने पर मिलेगी छूट। वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने कहा, कारोबारियों में बढ़ेगा भरोसा। सत्रह राज्यों से राज्यसभा की पचपन सीटों के लिए नामांकन का काम पूरा। बिहार से उपसभापति हरिवंश, मध्य प्रदेश से ज्योतिरादित्य सिंधिया और हरियाणा से दीपेंद्र हुड्डा समेत कई दिग्गजों ने आखिरी दिन दाखिल किए पर्चे। जरूरी होने पर 26 मार्च को होगा मतदान। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कोरोना वायरस से निपटने के लिए दक्षिण एशियाई देशों को एकजुट होने का आह्वान किया है। प्रधानमंत्री ने ट्वीट किया कि हमारा ग्रह कोविड 19 नोवल कोरोना वायरस से जूझ रहा है। विभिन्न स्तरों पर सरकारें और लोग इसका मुकाबला करने की पूरी कोशिश कर रहे हैं। दुनिया की आबादी का काफी बड़ा हिस्सा दक्षिण एशिया में रहता है और यहाँ के देशों की सरकारों को लोगों के स्वास्थ्य की खातिर सभी प्रयास करने चाहिए। प्रधानमंत्री ने ट्वीट किया कि कोरोना वायरस से निपटने के लिए सार्क देशों के नेताओं को मजबूत रणनीति तैयार करनी चाहिए। सार्क के सभी सदस्य देशों के नागरिकों को स्वस्थ बनाए रखने के लिए इन देशों के नेताओं को वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए विचार विमर्श करना चाहिए। प्रधानमंत्री ने ट्वीट किया कि हम एकजुट होकर दुनिया के लिए मिसाल पेश कर सकते हैं और दुनिया को स्वस्थ बनाने में अपना योगदान दे सकते हैं।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की अपील के बाद श्रीलंका, नेपाल, भूटान और मालदीव के राष्ट्र प्रमुखों की ओर से प्रतिक्रिया आई है। आपको बता दें कि श्रीलंका के राष्ट्रपति गोटबाया राजपक्षे ने इस पहल के लिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को धन्यवाद दिया है। उन्होंने ट्वीट किया कि श्रीलंका चर्चा में शामिल होने और सार्क के अन्य सदस्यों से सीखने के लिए तैयार है। आइए इस कठिन परिस्थिति में हम एकजुट हों और अपने नागरिकों को सुरक्षित रखें। नेपाल के प्रधानमंत्री केपी शर्मा ओली ने भी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के विचारों का स्वागत किया है। उन्होंने ट्वीट किया कि कोरोना वायरस से लड़ने के लिए और हमारे नागरिकों को इस घातक बीमारी से बचाने के लिए सार्क देशों के नेतृत्व में मजबूत रणनीति तैयार करने के लिए नेपाल सरकार मिलकर काम करने को तैयार है। भूटान के प्रधानमंत्री लोते त्शेरिंग ने भी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की मुहिम का समर्थन किया है। उन्होंने अपने ट्विटर पर लिखा है कि इसे ही नेतृत्व कहते हैं। क्षेत्र के सदस्य के तौर पर हमें साथ आना चाहिए। इससे छोटी अर्थव्यवस्थाओं पर जोर पड़ता है, इसीलिए हमें समन्वय के साथ काम करना चाहिए। उन्होंने लिखा कि इसमें कोई संदेश नहीं कि हम इसके तत्काल और प्रभावशाली परिणाम देखेंगे। मालदीव के राष्ट्रपति इब्राहिम सोली ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का शुक्रिया अदा किया। उन्होंने ट्वीट कर लिखा कि कोरोना वायरस को हराने के लिए सभी को एक साथ आने की जरूरत है। हम क्षेत्रीय एकता दिखाने की मुहिम का समर्थन करते हैं। देश में कोरोना वायरस से संक्रमण के इक्यासी मामलों की पुष्टि हो चुकी है। स्वास्थ्य मंत्रालय के मुताबिक संक्रमित लोगों में चौसठ भारतीय, सोलह इटली के और एक कनाडा का है। जांच में पॉजिटिव पाए गए लोगों के संपर्क में कौन-कौन आया, उनकी जांच हो रही है। करीब चार हजार लोगों की पहचान कर उनकी जांच की जा रही है। स्वास्थ्य मंत्रालय के मुताबिक सरकार ने कुल बयालीस हजार दो सौ छियानवे यात्रियों को सर्विलांस पर रखा है। इसमें से दो हजार पाँच सौ उनसठ लोगों में लक्षण दिखे थे। इससे दो, अ, पाँच सौ बाईस को हॉस्पिटल में रखा गया है और सत्रह विदेशी भी इसमें शामिल थे। वहीं एयर इंडिया की एक फ्लाइट कल इटली के मिलान जाएगी। उड़ान से वहां फंसे भारतीयों को वहां से लाया जाएगा।
We now have 81 confirmed cases of COVID-19 in the country. Of these, three from Kerala were treated and discharged. In addition, seven more from Safdarjung have also recovered. Of these confirmed cases, 64 cases are of Indian nationals, 16 Italian nationals, and one Canadian national. Contact tracing of these cases is being actively pursued. So far, this has led to identification of more than 4,000 contacts who have been put under surveillance.
Death of a 76-year-old male from Karnataka is confirmed to be caused due to comorbidities, that is asthma and hypertension, and he also tested positive for COVID-19. All the precautionary measures as per protocol, such as screening and home quarantine of the contact, has been initiated by the State Health Department of Karnataka and is being closely monitored. It is reiterated that Indian nationals are strongly advised to avoid all non-essential travel abroad and refrain from traveling to countries reporting high cases and deaths as mentioned in our travel advisories. All incoming international passengers returning to India should self-monitor their health and follow the required do's and don'ts as detailed by government.
Bharat में कोरोना वायरस संक्रमण से पहली मौत का मामला सामने आया है। स्वास्थ्य मंत्रालय ने कहा है कि कर्नाटक के एक छिहत्तर वर्षीय व्यक्ति की मौत बीमारी के कारण हुई है। हालाँकि वो कोविड 19 से भी संक्रमित था। इस व्यक्ति ने हाल ही में सऊदी अरब की यात्रा की थी और वो 29 फरवरी को हैदराबाद और बाद में कलबुर्गी पहुँचा था। इस बीच आज विदेश मंत्रालय ने 130 से अधिक देशों के राजदूतों और अंतर्राष्ट्रीय संगठनों के प्रमुखों के साथ बैठक कर कोरोना वायरस के खिलाफ लड़ाई में भारत के प्रयासों से अवगत कराया। बातचीत में विदेश मंत्रालय के अलावा स्वास्थ्य मंत्रालय और गृह मंत्रालय के अधिकारी भी मौजूद थे। विदेश मंत्रालय ने इस बात को भी स्पष्ट किया कि जो ट्रैवल एडवाइजरी जारी की गई है, वो बाहर से भारत में आने वाले संक्रमण को रोकने और भारतीय लोगों को नए संक्रमण से बचाने के लिहाज से जरूरी था। इसी क्रम में भारत ने शुक्रवार से बांग्लादेश में जाने वाले बस और रेल सेवाओं को भी फिलहाल रोक दिया है। बाद में विदेश, गृह, स्वास्थ्य और नागरिक उड्डयन मंत्रालय ने इस संयुक्त संवाददाता सम्मेलन में बताया कि शनिवार को तेहरान से भारतीय लोगों को लेकर महान एयरलाइंस का एक विमान दिल्ली आएगा। एक अतिरिक्त विमान भी तेहरान भेजा जा सकता है। आज तेहरान से 44 यात्रियों को मुंबई लाया गया है। विदेश मंत्रालय के अपर सचिव दामू रवि ने बताया है कि अभी तक विदेश से 1031 लोगों को लाया गया है।
Um, see, these students are quite dispersed. You know, they are around um, many places in, in Italy, but I think priority is right now uh, Milan, where uh, our students are stranded in and around Milan. So the the number that we are getting in consultation with our ambassador and the consul general in Milan is about 220 or so. So that's our priority to bring them. But subsequently, I'm sure, and we will look around if there are any other students who are left behind, and they will be advised to contact our missions, and we will aggregate that number and see what next we can do about that.
Uh, that this is a global fight, that we has to have to stand together, that we needs world solidarity. India is on, Denmark is on, the whole world is on. So let's fight it together. Let's uh, work together.
Are you happy uh, with the preparation of India?
I think I think so. It's really nice. I felt very assured, so I think we are moving forward to the right thing.
Corona virus की वजह से दुनिया भर में अब तक हुई मौत का आंकड़ा 5000 के पार पहुँच चुका है। चीन में कोरोना वायरस से सात और लोगों की मौत के बाद अब तक कुल तीन हजार एक सौ छिहत्तर लोगों की मौत हो चुकी है। वहीं ईरान में पिछले 24 घंटों में पचासी और लोगों की मौत के बाद कुल 514 लोग कोरोना वायरस की वजह से अपनी जान गंवा चुके हैं। नेपाल ने कोरोना वायरस महामारी के कारण एवरेस्ट पर पर्वतारोहण अभियान स्थगित कर दिया है। चीन की अपनी तरफ से एवरेस्ट पर चढ़ाई को बंद किए जाने के एक दिन बाद नेपाल ने दुनिया के सबसे बड़े पर्वत पर चढ़ाई को बंद कर दिया है। इसके अलावा नेपाल ने देश में सभी पर्वतारोहण अभियानों को स्थगित कर दिया है और पर्यटक वीजा जारी करने की प्रक्रिया रोक दी है। वहीं श्रीलंका ने अस्थायी रूप से कोरोना वायरस की वजह से एहतियात के तौर पर ईरान, इटली और दक्षिण कोरिया से आने वाले लोगों के प्रवेश पर प्रतिबंध लगा दिया है। आईटीबीपी के छावला कैंप में कोरोना वायरस जांच में वुहान, चीन से पहुँचे 112 लोगों को आज छुट्टी दे दी गई। ये सभी जांच में नेगेटिव पाए गए हैं। इस दल में छिहत्तर भारतीय और 36 विदेशी नागरिक शामिल थे। कोरोना वायरस से सर्वाधिक प्रभावित चीन के वुहान से 27 फरवरी 2020 को इन सबको भारत लाया गया था। 112 लोगों का आईटीबीपी के छावला क्वारंटाइन केंद्र में कोरोना वायरस की जांच पहली बार 27 फरवरी और 11 मार्च को नमूनों का एकत्रीकरण करके जांच की गई, जो नेगेटिव पाई गई है। केंद्रीय गृह राज्य मंत्री नित्यानंद राय ने सभी नागरिकों को गुलाब का फूल, आईटीबीपी का कैलेंडर और स्वस्थ होने का प्रमाण पत्र सौंपा।
मैं आईटीबीपी को इसके लिए आभार व्यक्त करना चाहूँगा कि उन्होंने कोरोना वायरस से संदिग्ध लोगों की जाँच क्वारंटाइन पीरियड में यहाँ लाए गए वैसे लोगों को अच्छी सेवा, अच्छा माहौल, परिवार जैसा माहौल और वह समय बहुत एक अच्छे वातावरण में उस पीरियड को गुजार सके।
Uh, cases in most of the countries, but our country's efforts, government efforts, whether it is central government or state governments, and all agencies coming together and working as a team, uh, they have facilitated our own citizens around the globe. The gov- government is willing and making efforts to evacuate our own citizens from all parts of the globe, from all countries.
Uttar Pradesh सरकार ने भी कोरोना वायरस को महामारी घोषित कर दिया है। इसके साथ ही प्रदेश के सभी स्कूल कॉलेजों को 22 March तक के लिए बंद कर दिया गया है। लेकिन जिन स्कूलों में परीक्षा चल रही है, वहाँ परीक्षा खत्म होने के बाद उन्हें बंद किया जाएगा। प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने कहा कि उत्तर प्रदेश में अब तक कोरोना वायरस के 11 मामले सामने आए हैं।
जिन संस्थाओं में परीक्षाएँ चल रही हैं वे सभी परीक्षाएँ यथावत रूप से आगे चलें, आगे उनका कार्यक्रम चलेगा। लेकिन जिन संस्थाओं में परीक्षाएँ प्रारंभ नहीं हुई हैं, जैसे बेसिक शिक्षा परिषद में भी परीक्षाएँ नहीं हुई हैं, हम लोगों ने उन परीक्षाओं को स्थगित करवा दिया है। 22 तक उत्तर प्रदेश के अंदर हम लोगों ने सभी अपने बेसिक शिक्षा परिषद के, माध्यमिक शिक्षा परिषद के, उच्च शिक्षा के या फिर टेक्निकल वोकेशनल एजुकेशन और हमारे जो अन्य स्किल डेवलपमेंट से जुड़े हुए सेंटर हैं, इनको हम लोगों ने 22 March तक के लिए बंद करने के लिए निर्देश दिए हैं।
कोरोना वायरस के चलते आईपीएल का मौजूदा शेड्यूल अब करीब दो सप्ताह आगे टाल दिया गया है। बीसीसीआई ने कहा है कि कोरोना वायरस के संक्रमण की वजह से सावधानी बरतते हुए इसे टालने का फैसला किया है। अब ये टूर्नामेंट 29 March की बजाय 15 अप्रैल से शुरू होगा। कोरोना वायरस के संक्रमण को देखते हुए सभी राज्य सरकारें एहतियात बरत रही हैं। बिहार में सभी सरकारी और निजी स्कूल और कॉलेज, कोचिंग संस्थान 31 March तक बंद रहेंगे। मिड डे मील का पैसा डीएनटी के माध्यम से बच्चों के माता पिता के खाते में ट्रांसफर होंगे। इसके अलावा सभी आंगनबाड़ी केंद्र भी बंद होंगे। राज्य में सभी सिनेमा हॉल भी बंद रहेंगे। बड़े हॉल की बुकिंग 31 March तक नहीं होगी। अस्पताल में आईसीयू और वेंटिलेटर की संख्या बढ़ाई जा रही है। अभी तक 142 लोग संदिग्ध पाए गए, जिनमें से तिहत्तर को डिस्चार्ज कर दिया गया है। दिल्ली सरकार ने कोरोना वायरस के मद्देनजर तत्काल प्रभाव से सभी सार्वजनिक स्विमिंग पूल्स को 31 March तक बंद करने का आदेश दिया है। दिल्ली सरकार के स्वास्थ्य विभाग ने कहा है कि सभी होटलों और अन्य संस्थाओं के स्विमिंग पूलों को भी बंद किया जाएगा। दिल्ली सरकार ने बृहस्पतिवार को कोरोना वायरस को महामारी घोषित करते हुए सभी सिनेमाघर, स्कूल और कॉलेज 31 March तक बंद कर दिए थे।
कोरोना को महामारी घोषित कर चुकी हरियाणा सरकार ने अब एक बड़ा फैसला लेते हुए 31 March तक सभी कॉलेज और विश्वविद्यालयों को बंद करने का निर्णय लिया है। इस दौरान किसी भी कॉलेज या विश्वविद्यालय में कक्षाएँ या परीक्षाएँ नहीं होंगी। इसके साथ ही सरकार ने पाँच जिलों के स्कूलों को भी बंद करने का ऐलान किया है। ओडिशा सरकार ने कोरोना वायरस को राज्य आपदा घोषित कर दिया है। इसके साथ ही ओडिशा विधानसभा को 29 March तक के लिए निलंबित कर दिया गया है। नवीन पटनायक ने 31 March तक राज्य के सभी school, college, cinema hall, swimming pool और जिम को बंद करने का आदेश दिया है। हालाँकि इस दौरान परीक्षा दे रहे छात्रों को स्कूल या कॉलेज जाने की छूट होगी। ओडिशा सरकार ने कोरोना को आपदा घोषित किया है। छत्तीसगढ़ के उच्च शिक्षा विभाग ने कोरोना वायरस को मद्देनजर राज्य के सभी कॉलेज और विश्वविद्यालय को 31 March तक बंद करने का आदेश जारी किया है। हालाँकि परीक्षा निर्धारित समय पर आयोजित की जाएगी। राज्य के सभी निजी और सरकारी स्कूल 31 March तक बंद रहेंगे। कर्नाटक सरकार ने कोरोना के खतरे के मद्देनजर राज्य के सभी school, college, malls, theatre, pub, club को बंद करने का आदेश जारी किया है। साथ ही कर्नाटक में होने वाले प्रदर्शनी, समर कैंप, स्विमिंग पूल, खेल, स्पोर्ट्स के इवेंट्स, फुटबॉल, शादियाँ और कॉन्फ्रेंस पर भी पाबंदी लगा दी गई है। साथ ही सरकार ने किसी को भी यात्रा ना करने की सलाह दी है। स्वास्थ्य मंत्रालय ने कोरोना वायरस पर संदेश जारी कर कहा है, स्वास्थ्य मंत्रालय ने एक वीडियो जारी किया है और उसमें कहा गया है कि हम सब मिलकर कोविड 19 से लड़ सकते हैं। आइए मिलकर साधारण और स्वस्थ आदतें अपनाएँ, खुद सुरक्षित रहें और दूसरों को सुरक्षित रखें। सुनिश्चित करें कि आप और आपके आसपास के लोग स्वच्छता का पालन करें। कोरोना वायरस के बढ़ते मामलों को देखते हुए कोची में दो रोबोट का प्रयोग करके वायरस के खिलाफ जागरूकता अभियान शुरू किया गया है। एक रोबोट फेस मास्क, सैनिटाइजर और टिश्यू पेपर बांटता है और दूसरा कोरोना वायरस पर विश्व स्वास्थ्य संगठन के कैंपेन की जानकारियों को दिखाता है। रोबोट भीड़ का ध्यान अपनी ओर आकर्षित करते हैं। ऐसे में आयोजकों ने रोबोट के जरिए जागरूकता अभियान शुरू किया है। भारत में सबसे पहले कोरोना वायरस के मामले केरल में ही दर्ज किए गए थे। हालाँकि इलाज के बाद वुहान से लौटे तीनों छात्रों को डिस्चार्ज कर दिया गया है। और इसी के साथ बुलेटिन में रुकेंगे एक छोटे से ब्रेक के लिए, जल्द हाजिर होंगे।
Scheme of reconstruction came to the government, which was considered by the cabinet today. The key features of uh, what actually is a part of this uh, reconstruction plan will of course be available for all of you all in detail once the notification happens, which will happen as soon as possible. But I'm just highlighting some of the points which will be of interest. Uh, State Bank of India will invest up to 49% of uh, the uh, equity. Other investors are also being invited, and uh, quite a lot of engagement by the RBI is happening to bring in other investors also. There is there will be a three-year lock-in period for SBI for up to only 26% of the 49% that they are investing. Uh, and uh, for the rest of the investors, it will be lock-in for three years of 75% of their investment. So the authorized capital itself has been raised from 1,100 crores to 6,200 crores so that we can accommodate immediate and also subsequent raising of capital requirements.
वहीं सरकार ने केंद्रीय कर्मचारियों और पेंशनधारियों की महँगाई भत्ते में चार फीसदी की बढ़ोतरी की है। सरकार ने 1 जनवरी 2020 से महँगाई भत्ता 21 फीसदी कर दिया है। इससे 48 लाख केंद्रीय कर्मचारियों और पैंसठ लाख पेंशनधारियों को फायदा होगा। महँगाई भत्ता बढ़ने से केंद्र सरकार पर चौदह हजार पाँच सौ पंचानवे करोड़ रुपए का अतिरिक्त बोझ पड़ेगा।
48 लाख केंद्रीय कर्मचारियों को चार फीसदी महँगाई भत्ता एक जनवरी से बढ़ाने का एक बड़ा फैसला हुआ है। एक करोड़ तेरह लाख फैमिलीज को इसका फायदा होता है।
नारियल उत्पादक किसानों के लिए भी सरकार ने बड़ा फैसला किया है। सरकार ने कोपरा के न्यूनतम समर्थन मूल्य में चार सौ उनतालीस रुपए प्रति क्विंटल की बढ़ोतरी की है।
कोपरा जो खासकर साउथ इंडिया में तमिलनाडु, केरला, कर्नाटका और आंध्र प्रदेश, इसमें कोपरा तैयार होता है, उसके एमएसपी में बढ़ोतरी की है। मिलिंग दर्जे का जो कोपरा होता है मिलिंग का, वो 9521 था, नौ हजार पाँच सौ इक्कीस रुपए था पिछले साल, अब बढ़ के चार सौ उनतालीस रुपए बढ़ोतरी हुई और नौ, nine thousand nine hundred and sixty हो गया।
प्रत्यक्ष कर विवाद से विश्वास विधेयक 2020 को आज चर्चा के बाद राज्यसभा से पारित कर दिया गया। वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने चर्चा का जवाब दिया। उन्होंने कहा कि योजना का मकसद प्रत्यक्ष कर विवादों का समाधान और कारोबारियों को भरोसे में लेना है। विधेयक में देश में नौ लाख बत्तीस हजार करोड़ रुपए से संबंधित प्रत्यक्ष कर विवाद के मामलों के समाधान के प्रावधान हैं। इस योजना के तहत वो करदाता अपना बकाया कर 31 मार्च 2020 तक जमा कर सकते हैं और ब्याज और जुर्माने पर पूरी छूट प्राप्त कर सकते हैं। जिनके कर संबंधी विवाद कई अधिकरणों में लंबित हैं। वित्त मंत्री ने 1 फरवरी को अपने बजट भाषण में विवाद से विश्वास योजना की घोषणा की थी। ये योजना 30 जून 2020 तक ही जारी रहेगी। लोकसभा से इस विधेयक को मंजूरी मिल चुकी है।
So I would want to assure that the date given 31st March is for payment without any kind of, uh, penalty or additional charge or anything of that kind. With additional 10% between 31st March to June 30th, with additional 10% payment over the wa-, uh, given formula of the scheme, people can join in. However, the bill, what is important here is the bill authorizes the government to notify the end date. So depending on how this whole thing is going, based on the suggestions coming from the tax assessees themselves, the notification will be issued subsequently.
इससे पहले चर्चा में हिस्सा लेते हुए सदस्यों ने बिल के कई प्रावधानों और योजना की समय सीमा को लेकर अपने विचार और सुझाव रखे।
Bill that came out at the time of the budget and what is now in front of us is materially different. I would urge the minister and the government to extend this unconditional cutoff at least till June 30th, so that there's some amount of time for people who are disputants to actually consider what emanates from both houses.
इस we to we scheme में इसके चार पिलर्स हैं बेसिकली। सबसे पहला पिलर है टाइमली सेटलमेंट ऑफ डिस्प्यूट्स। बहुत क्लियरली प्रिस्क्राइब्ड टाइमलाइंस दे रखी है, डेजिग्नेटेड अथॉरिटी किस, कितने टाइम में टैक्स का डिक्लेरेशन होगा, कितने टाइम में ऑर्डर होगा, वो सब एकदम क्लियरली डिफाइंड है। Second, the coverage is very wide.
लोकसभा ने आज रेल मंत्रालय की वित्तीय वर्ष 2020-21 की अनुदान मांगों को चर्चा के बाद मंजूरी दे दी। चर्चा का जवाब देते हुए केंद्रीय रेल मंत्री पीयूष गोयल ने रेलवे में निजी निवेश की वकालत की। उन्होंने कहा कि रेलवे आधुनिकीकरण और बेहतर सेवाओं के लिए अगले 12 सालों में रेलवे में 50 लाख करोड़ रुपए के निवेश का लक्ष्य है। रेल मंत्री ने कहा कि सरकार मुसाफिरों पर न्यूनतम बोझ डालकर बड़ी सुविधाएँ देने का प्रयास कर रही है। और आगे बढ़ते हैं। अखिल भारतीय पोल्ट्री ब्रीडर्स एसोसिएशन के प्रतिनिधिमंडल ने आज राज्यसभा के सभापति एम वेंकैया नायडू से मुलाकात की। मुलाकात के दौरान केंद्रीय मंत्री अनुराग सिंह ठाकुर भी मौजूद थे। संसद भवन में हुई मुलाकात में पोल्ट्री उद्योग पर कोरोना वायरस के असर पर चर्चा हुई। प्रतिनिधिमंडल ने सभापति को कोरोना वायरस के चलते पोल्ट्री उद्योग के सामने आने वाली समस्याओं से अवगत करवाया। प्रतिनिधिमंडल का नेतृत्व करने वाले बहादुर अली ने सभापति को बताया कि कोरोना वायरस के बारे में पोल्ट्री उद्योग को लेकर लोगों में झूठी अफवाहें फैलाई जा रही हैं, जिससे पोल्ट्री उत्पादों की खपत में भारी कमी आई है। सभापति एम वेंकैया नायडू ने जोर देकर कहा है कि अफवाहों को फैलाने से रोकना चाहिए और उद्योग को सामान्य बनाने के लिए प्रयास करना चाहिए। राज्यसभा की 55 सीटों पर होने वाले चुनावों के लिए नामांकन के आखिरी दिन दिग्गजों ने अपने नामांकन दाखिल किए। बीजेपी में शामिल होने के दो दिन बाद ज्योतिरादित्य सिंधिया ने भोपाल में राज्यसभा के लिए नामांकन दाखिल कर दिया है, जबकि हरियाणा में राज्यसभा की तीन सीटों के लिए होने जा रहे चुनाव के लिए नामांकन के आखिरी दिन बीजेपी के दो उम्मीदवारों ने नामांकन दाखिल किया। हरियाणा पिछड़ा वर्ग विकास निगम के चेयरमैन रामचंद्र जांगड़ा ने और बीजेपी के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष दुष्यंत गौतम ने नामांकन किया। तो वहीं कांग्रेस से दीपेंद्र हुड्डा ने नामांकन दाखिल किया। बीजेपी ने इस बार 14 सीटों पर जहाँ उम्मीदवार उतारे हैं तो वहीं दो सीटों पर सहयोगी दलों के प्रत्याशी चुनाव मैदान में हैं। कांग्रेस ने राज्यसभा चुनाव के लिए 12 उम्मीदवारों को मैदान में उतारा है। वहीं आरजेडी ने दो उम्मीदवारों को मैदान में उतारा है। नामांकन पत्रों की जाँच 16 मार्च को होगी। उम्मीदवार 18 मार्च तक नाम वापस ले सकेंगे। इन सीटों के लिए मतदान 26 मार्च को होगा। और इसी के साथ इस बुलेटिन में फिलहाल इतना ही। रुकेंगे एक छोटे से ब्रेक के लिए और ब्रेक के उस पार देखिए हमारी खास पेशकश विशेष।